आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में बोला गया है which of the following is true. इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, मतलब सही है। फर्स्ट बोला गया है कि in gymnosperm reduced gametophyte is called pollen grain. तो बिल्कुल सही बात है कि जो gymnosperm मतलब नेकेड सीड वाले प्लांट्स होते हैं उसके अंदर reduced ngametophyte जो होता है उसको हम pollen grain मानते हैं और ये pollen grain मेल गैमेट भी होता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमें यहाँ पर करेक्ट दिया हुआ है। सेकंड स्टेटमेंट की अगर हम बात करें, सेकंड दिया है red algae are mostly isogamous. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट हमें यहाँ पर इनकरेक्ट दिया है because अगर हम रेड एल्गे की बात करें तो रेड एल्गे के अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है वो हमेशा हम कह सकते हैं ओनली ऊगैमस होता है, ना कि आइसोगैमस होता है। देन अगर हम थर्ड की बात करें तो थर्ड दिया है कि protonema stage is present in all bryophyte. तो ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। बेसिकली अगर हम बात करें तो ब्रायोफाइट्स वो प्लांट्स होते हैं जिनके पास ट्रू लीव्स की प्रेजेंस नहीं होती है और ये जो प्रोटोनेमा नेमेटा होता है ये क्या होता है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। अगर हम देखें तो सारे मॉसेस का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है और कुछ लीवर वॉट्स का कैरेक्टरिस्टिक होता है, बट हॉर्न वॉट के अंदर ये क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि सारे ब्रायोफाइट के अंदर ये प्रेजेंट होता है। देन अगर हम बात करें फोर्थ की, तो फोर्थ स्टेटमेंट दिया है basidiospore produced इंडोजी-, endogenously, तो ये भी गलत है बिकॉज ये जो बेसिडियोस्पोर होता है ये किस तरीके से प्रोड्यूस होता है, एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होता है एट द टिप्स ऑफ हम कह सकते हैं फाइन आउटग्रोथ, जिसे हम बोलते हैं स्टेरिगमेटा। देयरफॉर हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ए वाला।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।